नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में मैं दो सबसे जरूरी रेशियोज डिस्कस करने वाला हूं, मेनली ROCE और थोड़ा बहुत मैंने पहले ROE डिस्कस किया था, लेकिन आज हम इन डेप्थ जानेंगे कि ROCE और ROE में क्या फर्क होता है। तो इस एक वीडियो को जरूर पूरा पूरा देखिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट वीडियोस में से एक है। और आज मैं डिस्कस करूंगा एक बहुत इंपॉर्टेंट रेशो जो है return on capital employed. साथ ही हम इसको कंपेयर करेंगे return on equity से, जो हमने एक पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। इन दोनों रेशोज को डिटेल में आज मैं समझाऊंगा और बताऊंगा कि कैसे दोनों को कंपेयर करना है, कौन सा रेशो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कब आपको कौन सा रेशो देखना है। जानेंगे आज इन डेप्थ इन रेशोज के बारे में। और तब तक अगर आपको ये सीरीज पसंद आ रही हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मैंने एक प्लेलिस्ट भी बनाई है जो अब आपके स्क्रीन पे है, जिससे आप स्टार्टिंग से इस सीरीज के सारे वीडियोस देख सकते हैं। और अगर मुझसे कुछ रेशियोज छूट गए हैं या आप कोई टॉपिक चाहते हैं कि मैं कवर करूं तो उसे कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा। हमारी टीम कमेंट्स को लगातार पढ़ती रहती है। तो अब जानते हैं कि return on capital होता क्या है। कैपिटल यानी वो पैसा जो किसी बिजनेस में लगा हुआ है, जिससे बिजनेस का डेली का कामकाज चल रहा है। तो जैसा आप जानते हैं लगभग सारे बिजनेसेस में पैसों की ज़रूरत है। आपको दुकान खोलनी हो, ट्रेडिंग करनी हो, ऑनलाइन कुछ करना हो, कम या ज़्यादा, लेकिन पैसे तो चाहिए ही। अब पैसे हासिल करने के दो मेजर तरीके होते हैं। पहला, ऐसा पैसा जिस पे आपको ब्याज नहीं देना है और वो पैसा आपने लिया है, बदले में अपने दोस्त को या किसी को बिजनेस में हिस्सेदारी दे दी है, या फिर अगर खुद पैसा लगाया है, परिवार का पैसा लगाया है तो खुद को हिस्सेदारी दे दी कि मैंने ये एक लाख रुपए बिजनेस में लगाए, अब बिजनेस का हंड्रेड परसेंट ओनर मैं हूं, तो भी इसको मान लिया जाता है कि आपने बिजनेस में पैसा लगाया और बिजनेस में हिस्सेदारी खरीदी। तो अगर दोस्तों को, परिवार वालों को या खुद को ही आपने बिजनेस में हिस्सेदारी दी है और उसके बदले खुद को या दोस्तों को पार्टनर बनाया है तो उसे हम इक्विटी कहेंगे। दूसरा तरीका होता है कि आप ब्याज पे पैसे ले लें, चाहे दोस्तों से लें, घर वालों से लें, बैंक से लें, किसी से भी लें, लेकिन उन्हें बिजनेस में आप हिस्सेदारी नहीं दे रहे, उन्हें बोल रहे हैं कि इस पैसे के बदले मैं इतना इतना ब्याज महीने का, साल का देता रहूंगा। तो दूसरा तरीका होता है कि आप ब्याज पे पैसे ले लें। तो यानी ये दोनों मिलके बनता है बिजनेस का कैपिटल, यानी वो पैसा जिससे अब बिजनेस चलेगा। तो कैपिटल के दो पार्ट्स होते हैं, या तो शेयर होल्डिंग जिसे हम इक्विटी कहते हैं, या डेट। तो ये जो दोनों तरीके से आपने पैसा जुगाड़ कर लिया, मान लीजिए सौ रुपए आपने खुद के लगा लिए, सौ रुपए किसी दोस्त से ब्याज पे लेके लगा लिए, तो आपके बिजनेस में अब टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड यानी ये सीई हो गया दो सौ रुपए। सौ रुपए दोस्त के जिस पे ब्याज देना है तो डेट यानी कर्जा है, सौ रुपए आपके खुद के जिसके बदले आपने खुद को हिस्सेदारी दी, ये है कैपिटल एम्प्लॉयड। तो अब return on capital employed क्या होगा? हम सीई तो समझ गए, ये आरओ क्या होगा? बहुत सिंपल है। आरओ से आप ये फिगर आउट कर रहे हैं कि इस दो सौ रुपए पे आपने कितना पैसा बनाया। जैसे अगर ये दो सौ रुपए आपने बिजनेस में लगाए और इस दो सौ रुपए से आपने साल भर में सौ रुपए और कमा लिए, तो आपका return on capital हो गया फिफ्टी परसेंट। दो सौ रुपए पे आपने सौ रुपए कमा लिए। अगर आपने दो सौ रुपए लगा के दो सौ रुपए और कमा लिए और साल भर के बाद आपके पास अब चार सौ रुपए हैं, सौ रुपए जो दोस्त से ब्याज पे लिए, सौ रुपए जो खुद के लगाए, दो सौ रुपए मुनाफा, तो आपका return on capital हो गया सौ परसेंट का। ये इतना सिंपल सा टर्म है। और इसी के साथ ये समझना जरूरी है कि अब क्यों ROCE और ROE को इतना जरूरी समझा जाता है। दो शायद सबसे जरूरी रेशियोज जो किसी कंपनी को पिक करने से पहले देखने हैं, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप एज अ शेयर होल्डर किसी बिजनेस में पैसा लगा रहे हैं तो आपको ये देखना है कि आपके पैसे पे ये कंपनी कितना पैसा बना के देगी। क्योंकि इस बात को ध्यान से समझिए, आपके पास पैसा लिमिटेड है। आप चाहें तो एफडी में आपको सात परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा, म्यूचुअल फंड में लगाएंगे तो बारह तेरह परसेंट का इंटरेस्ट मिल जाएगा। तो अगर आप एफडी ना करके, म्यूचुअल फंड ना करके किसी कंपनी में पैसा लगा रहे हैं तो आपको ये अनुमान होना चाहिए कि मेरे पैसे का ये कंपनी कैसा यूज करेगी और कितना रिटर्न लाएगी अपने बिजनेस में। अगर मैं अपना पैसा इस कंपनी को दूं तो कहीं ये इस पैसे को बर्बाद तो नहीं करेगी, सही रिटर्न लाएगी कि नहीं। तो जैसे एच यू एल इंडिया की सबसे बेहतरीन कंपनियों में से एक, ये रिकमेंडेशन नहीं है क्योंकि एक अच्छी कंपनी, एक अच्छा स्टॉक हो, ये वैल्यूएशन पे डिपेंड करता है। कंपनी बहुत अच्छी है H U L, no doubt, valuation ठीक है कि नहीं इसका एनालिसिस अपन बाद में करेंगे। तो एच यू एल जो इंडिया की सबसे अच्छी कंपनियों में से एक है, वो return on capital 116% का लाती है, यानी सौ रुपए पे वो 116 रुपए और कमा लेती है। ये एच यू एल की खासियत है जिसके कारण मार्केट को ये इतना पसंद है और काफी प्रीमियम में ये स्टॉक चलता है, क्योंकि ये पैसे पे बहुत ज्यादा पैसा बनाता है। हर साल आप सोच लीजिए कि अपने कैपिटल से ये उतना ही पैसा और कमा लेता है। आप अगर खुद बिजनेस करते हैं तो सोचिए कि सौ रुपए अगर आपने किसी दुकान खोलने में लगाया और हर साल आप उस सौ रुपए का दो सौ, अगले साल दो सौ का चार सौ ऐसा करते जाएं तो कुछ ही सालों में आप शहर के सबसे अमीर लोगों में से होंगे। तो ये खासियत है एच यू एल की। लेकिन अभी कुछ बातों का ध्यान और देना है कि ROC और ROE में क्या फर्क होता है। ROC में जैसा मैंने आपको बताया कि किसी भी तरीके से पैसा आया हो, चाहे कर्जा लेके आया हो, चाहे इक्विटी शेयर बांट के आया हो, जो भी बस पैसा आया, चाहे कैसे भी आया, वो सब कंसिडर होता है। ROE में एक फर्क है। ROE का ये कंसेप्ट है कि आप तो एक शेयर होल्डर हो, आप कंपनी को एनालाइज कर रहे हो एज अ शेयर होल्डर, तो ऐसे में आपको ये देखना है कि शेयर होल्डर के पैसे पे कितना पैसा बना। जैसे एक कंपनी शुरू करने के लिए सौ रुपए मैंने इक्विटी लगाई, खुद के पैसे लगाए, बदले में शेयर्स इशू कर लिए, सौ रुपए मैंने दोस्त से ले लिए, तो सीई कैपिटल एम्प्लॉयड हो गया दो सौ रुपए, सौ खुद के सौ दोस्त के। लेकिन ई इक्विटी, दोस्त से तो मैंने कर्जा लिया है, वो तो डेट हो गया, इक्विटी सिर्फ वो हुआ जो मैंने खुद लगाया है, तो इक्विटी हो गया सौ रुपए।
तो return on equity ये बोलता है कि आप ये देखो कि आपके सौ रुपए पे जो शेयर होल्डर ने लगाए हैं उस पे कितने पैसे बने। ROCE बोलता है कि टोटल देखो कि कंपनी ने जितना पैसा इकट्ठा किया था उस पे कितने पैसे बने। तो अब जानते हैं कि आपको क्या देखना चाहिए, क्या आपको ROCE देख के डिसाइड करना चाहिए कि इन्वेस्ट करना है कि नहीं, या ROE देख के। ये इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, प्लीज ध्यान से सुनिएगा। बहुत बार कंपनियां आपको धोखा देने की कोशिश करेंगी, लेकिन अगर आपने ये पार्ट इस वीडियो का ध्यान से देख लिया तो आप उससे बच जाएंगे। देखिए, पहला एग्जाम्पल लेते हैं कि आपने दोस्त से सौ रुपये लिए और आपने खुद के सौ रुपये लगाए और खुद को शेयर होल्डिंग दे दी। अब ROCE में मैंने आपको बताया कि हम कर्जा भी जोड़ते हैं और खुद जो इन्वेस्ट किया शेयर होल्डिंग के बदले वो भी जोड़ते हैं। तो ROCE में आप देखोगे कि सौ रुपये दोस्त के भी आपके भी सौ, यानी टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड दो सौ रुपये हुआ। उस पर अगर आपने दो सौ रुपये कमा लिए, दो सौ का चार सौ कर लिया, तो ROCE दिख जाएगा हंड्रेड परसेंट, आपने पैसा डबल कर लिया। अब बात करते हैं ROE की। ROE में हम उस पैसे को नहीं देखते जो आपने कर्जे के रूप में लिया, उस पैसे को हम इग्नोर कर देते हैं। हम सिर्फ वो पैसा देखते हैं जो इक्विटी के रूप में, शेयर होल्डिंग के रूप में आया। तो अब फिर से वही एग्जाम्पल, सौ रुपये आपने खुद के लगाए थे, सौ रुपये आपने दोस्त से लिए थे, और क्योंकि वो आपका दोस्त था तो मान लीजिए कि उसने आपसे कोई ब्याज नहीं लिया, वो बोल दिया कि ठीक है मेरे को ब्याज नहीं चाहिए, जब हो तो मेरे सौ रुपये लौटा देना। अब उस दो सौ रुपये पे आपने चार सौ रुपये कर लिए। अब देखिए क्या होगा, आपने कमाए चार सौ रुपये और अब इक्विटी कितनी की थी? इक्विटी थी केवल सौ रुपये, और return on equity तो यही देखता है कि इक्विटी के रूप में कितने पैसे आए और उस पर कितना रिटर्न आया। यानी यहाँ पे आपने सौ रुपये पे तीन सौ रुपये कमाए। इस केस में आप दो सौ रुपये पे दो सौ रुपये कमा रहे थे तो परसेंटेज कम आ रहा था, लेकिन ROE के केस में आपने सौ रुपये, क्योंकि इक्विटी तो सौ ही थी, और आपने चार सौ कमा लिया, यानी सौ लगा के आपने उस पर तीन सौ रुपये और कमा लिए, तो आपको लगेगा कि इस कंपनी का ROE तो बहुत अच्छा है। तो कभी भी ऐसा ना हो, ये धोखा आपके साथ ना हो, उसके लिए ज़रूरी है कि जिस भी कंपनी में कर्जा नहीं है, जैसे HUL के केस में कर्जा नहीं है, तो ये धोखे वाली बात उठ ही नहीं सकती कि कर्जा भी तो लिया था उसने, इसने तो कर्जा लिया ही नहीं है। तो ऐसे केस में आपको ROE देखना चाहिए। मैं बताऊंगा क्यों, लेकिन जब भी जीरो डेट है तो ROE देखिए। और जब भी कंपनी में कर्जा है तो जैसा मैंने आपको एग्जांपल में बताया कि कर्जे के कारण, क्योंकि कर्जा ROE में तो दिखता ही नहीं है और लगता है कि पैसा बिजनेस में कम लगा हुआ है और रिटर्न ज़्यादा दिखते हैं, इसलिए कर्जे वाली कंपनी में ROE मत देखिए, वो गलत पिक्चर दिखाएगा। कर्जे वाली कंपनी में ROCE देखिए।
बिना कर्जे वाली कंपनी में कभी भी ROCE मत देखिए, ROE देखिए। ये भी मैं बताता हूं क्यों। ये देखिए कैडिला हेल्थ केयर के एग्जांपल में इस कंपनी के पास कर्जा है और कर्जा होने के कारण ROE ज्यादा दिख रहा है, क्योंकि ये जो फिगर है ये तो रिटर्न के कैलकुलेशन में इंक्लूड हुई ही नहीं। ROC में दोनों फिगर इंक्लूड हुई, जितना पैसा इसने शेयर होल्डर से उठाया, चलिए वो भी देखते हैं कि कितना पैसा इसने शेयर होल्डर से उठाया। तो ये देखिए इसने आठ हज़ार आठ सौ चौवन करोड़ रुपए और एक सौ दो करोड़ रुपए, ये जो दो हेड्स हैं इससे आपको पता चलता है कि कितना पैसा इसने शेयर होल्डर से उठाया। तो लगभग नौ हज़ार करोड़ रुपए इसने इक्विटी के रूप में उठाए और तीन हज़ार करोड़ इसने कर्जे के रूप में उठाए। तो return on equity जो है वो देख रहा है कि नौ हज़ार रुपए पे कितना प्रॉफिट कमाया, और ROCE जो है वो देख रहा है कि नौ हज़ार प्लस इस तीन हज़ार पे कितना प्रॉफिट कमाया। तो जब भी डेट है इसे देखिए, जब भी डेट नहीं है, कर्जा नहीं है, तो आप इसे देखिए। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं कि जब जीरो कर्जा है तो इसको देखिए, क्योंकि अगर कर्जा है ही नहीं तब तो ये और ये बराबर होने चाहिए। आफ्टर ऑल अभी तक जो मैंने बताया उसके हिसाब से और इसमें और इसमें फर्क ये है कि इसमें कर्जे के पैसे को भी इंक्लूड किया जाता है और इक्विटी तो किया ही जाता है, इसमें सिर्फ इक्विटी किया जाता है। तो अगर कर्जा जीरो हो गया तो ये दोनों भी तो सेम होने चाहिए। तो चलिए देखते हैं दोनों सेम है कि नहीं। फिर से हिंदुस्तान यूनिलीवर की बैलेंस शीट ही खोलते हैं। तो जब कर्जा जीरो है फिर भी इन दोनों में फर्क क्यों आ रहा है? ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, फिर ये क्यों हो रहा है? चलिए मैं आपको बताता हूं। जब भी हम ROE कैलकुलेट करते हैं तो हम देखते हैं कि इक्विटी कितनी लगी हुई है कंपनी की। चलिए देखते हैं कितनी इक्विटी है HUL में। दो सौ सोलह करोड़ प्लस सात हजार चार सौ चालीस करोड़, ये टोटल इक्विटी है। ये ए और ये बी, दो सौ सोलह और सात हजार चार सौ, इसको अगर हम मिला दें तो ये HUL की टोटल इक्विटी है। इस पे अब कंपनी ने कितना प्रॉफिट कमाया? नेट प्रॉफिट कंपनी ने कमाया छह हजार करोड़ के आसपास। तो अगर आप न्यूमरेटर में छह हजार छत्तीस करोड़ रखेंगे और डिनोमिनेटर में दो सौ सोलह प्लस सात हजार चार सौ करोड़ कुछ करेंगे, और अगर इसे आप डिवाइड करके इसे परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो आएगा return on equity रफली 82% के आसपास। तो हमने क्या किया, फिर से देख लीजिए ROE निकालते समय कि हमने नेट प्रॉफिट को न्यूमरेटर में ऊपर रखा, उसे डिवाइड किया share capital plus total reserve से, क्योंकि यही है इक्विटी, शेयर कैपिटल और टोटल रिजर्व, ये मिलके इक्विटी बनती है। अब हमने ROCE कैलकुलेट करते समय क्या किया, देखिए ROCE में एक फर्क है कि जो आप लोन लेंगे, जो डेट लेंगे, उस पे आपको इंटरेस्ट पे करना है। अब जरा एक ऐसी कंपनी लेते हैं जिसके पास अच्छा खासा कर्जा हो और देखते हैं उसने कितना इंटरेस्ट पे किया। कैडिला, फिर से कैडिला, इसमें तीन हजार करोड़ का डेट है। अब देखते हैं इस डेट पे इसने कितना इंटरेस्ट पे किया। तो कैडिला ने इंटरेस्ट पे किया लगभग अठासी करोड़ रुपीस का।
तो कैडिला को इस डेट पे इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है और इसी कारण पूरा पूरा कैलकुलेशन बदल जाता है, क्योंकि जब हम ROE ले रहे थे तो हम नेट प्रॉफिट ले रहे थे और इसको हम डिवाइड कर रहे थे शेयर कैपिटल और टोटल रिजर्व से। लेकिन यहाँ पे हमने इंटरेस्ट एक्सपेंस ऑलरेडी माइनस कर दिया है, यानी हमने डेट के खर्चे को ऑलरेडी माइनस कर दिया है। तो ऐसे में अगर हम नेट प्रॉफिट लेंगे तो कैलकुलेशन सही नहीं आएगा। इसीलिए जब आप ROCE कैलकुलेट करते हैं तो नेट प्रॉफिट को इससे डिवाइड नहीं करते, हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट को, जो यहाँ पे 2300 करोड़ के आसपास है, हम इसे डिवाइड करते हैं share capital plus total reserves plus borrowings, जो कर्जा है उसके साथ, यानी हम इंटरेस्ट एक्सपेंस को इंक्लूड नहीं करते। तो आप जब ROCE निकाल रहे हैं तो आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट लेंगे न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में आप लेंगे शेयर कैपिटल ROE की तरह ही, टोटल रिजर्व्स ROE की तरह ही, प्लस डेट यानी बोरोइंग्स आप लेंगे ये वाला। तो ये जो फर्क आता है इसके कारण जीरो डेट कंपनीज में भी ROE और ROCE अलग हो जाता है, जैसा कि हिंदुस्तान यूनिलीवर के केस में हुआ, जहां जीरो डेट होने के बावजूद ROCE और ROE में फर्क आ रहा है। क्यों आ रहा है वो फर्क? क्योंकि जब हम ROE निकाल रहे हैं तो हम नेट प्रॉफिट ले रहे हैं और इसे डिवाइड कर रहे हैं इन दोनों से, लेकिन जब हम ROCE ले रहे हैं तो हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट ले रहे हैं। यहाँ पे नेट प्रॉफिट कम है, 6000 करोड़ के आसपास है, वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट 9000 करोड़ के आसपास है। तो अगर मैं 9000 करोड़ को डिवाइड करूं कुछ 7500 करोड़ से, तो वो 100% से ज़्यादा आएगा। वहीं आपको ये दिख रहा है 116 करोड़। लेकिन अगर कोई कंपनी जीरो डेट है तो इसीलिए आपको ROE लेना है, आपको इंटरेस्ट एक्सपेंस, टैक्सेस ये सब के लिए एडजस्ट नहीं करना है कंपनी को। इसका सिंपल रीजन ये है कि ROE में हम नेट प्रॉफिट ले रहे हैं और इसमें हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट ले रहे हैं, क्योंकि ROCE क्या देखता है? ROCE ये देखता है कि कितना पैसा आया, उस पर मैंने कितना पैसा बनाया। इंटरेस्ट एक्सपेंस देना है वो देंगे, टैक्स जो देना है वो देंगे। अभी तो सिर्फ मुझे ये देखना है कि कितना पैसा आया और कितना बनाया। तो अगर उस पर मैं ब्याज को माइनस कर दूं तो मुझे सही चीज पता नहीं चलेगी कि मैंने कितना पैसा पहले कमाया। पहले कमा तो लूं, फिर जो ब्याज देना है वो देता रहूंगा। इसीलिए इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखते हैं, क्योंकि नेट प्रॉफिट अगर मैं देखूंगा तो उसमें ब्याज का एक्सपेंस काउंटेड रहेगा, जो मुझे काउंट नहीं करना है। समरी के लिए मैं आपको ये बताना चाहूंगा, जीरो डेट कंपनी है ROE के साथ जाइए, हाई डेट कंपनी जिसमें बहुत सारा कर्जा है ROCE के साथ जाइए। इसमें एक चीज का और ध्यान रखिए, हाई ROE हाई ROCE देख के खुश नहीं होना है। इसका एक और रीजन मैं आपको बताता हूं। चलिए बैलेंस शीट की तरफ।
अब जैसा हमने देखा कि बैलेंस शीट में हम इक्विटी को कैसे काउंट करते हैं, शेयर कैपिटल प्लस रिजर्व्स। अब ये रिजर्व्स क्या होते हैं? रिजर्व्स आप सिंप्लिसिटी के लिए ये समझ लीजिए कि मान लीजिए मैंने सौ रुपए से बिजनेस चालू किया, अगले साल मैंने उस पर सौ रुपए कमाए, तो अब मेरे पास टोटल दो सौ रुपये आ गए, जिसे मैंने खर्च नहीं किया, जिसे मैंने बिजनेस में ही रखा। तो सौ रुपये के तो मैंने शेयर्स इशू किए थे और कंपनी को सौ रुपये दिए थे, मेरे को शेयर मिल गए। अब जो सौ रुपये मैंने मुनाफा कमाया, जो मैंने बिजनेस से निकाला नहीं, बिजनेस में ही रहने दिया, वो हो गया रिजर्व। तो अब मेरी टोटल इक्विटी हो गई सौ रुपये जो मैंने इशू किए थे और सौ रुपये जो मैंने मुनाफा कमा लिया। तो मुनाफा वाला पार्ट जो कंपनी ने बचा के रखा वो आ जाता है रिजर्व्स में। इन्हीं रिजर्व्स में से डिविडेंड दिया जाता है। तो अब इसको ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं कि पहले केस में मैंने सौ रुपये कंपनी को दिए और बदले में मैंने शेयर्स लिए, उस सौ रुपये पे मैंने सौ रुपये कमा लिए, तो मेरा मुनाफा हो गया दो सौ रुपये का। अब सिनारियो ए लेते हैं। मैंने डिसाइड किया कि उस दो सौ रुपये में से सौ रुपये तो मेरा मुनाफा है, तो मैं उसको डिविडेंड के रूप में खुद ले लेता हूं, यानी मेरे पास रिजर्व्स में कुछ आया ही नहीं। ये वो सौ रुपये हैं जिसके मैंने शेयर्स इशू किए थे और सौ रुपये जो मैंने कमाए वो रिजर्व्स में नहीं डाले, वो मैंने पूरे के पूरे डिविडेंड के रूप में ले लिए। तो अब ये हो गया सौ और ये हो गया ज़ीरो, यानी टोटल इक्विटी मेरा सौ रुपये ही हुआ, क्योंकि रिजर्व्स कुछ बढ़े ही नहीं। तो ऐसे में अगर मैंने दो सौ रुपये कमाए तो ये होगा कि एक रुपये पे मैंने दो रुपये कमा लिए, सौ रुपये पे मैंने दो सौ रुपये कमा लिए, ये मुझे ROE में दिखेगा। अब सेकंड केस लेते हैं कि मैंने जो सौ रुपये कमाए वो मैंने निकाले नहीं, मैंने डिविडेंड कुछ नहीं लिया, वो मैंने कंपनी में ही रहने दिया। तो अब क्या होगा, सौ रुपये यहाँ दिखेगा इक्विटी और सौ रुपये यहाँ दिखेगा रिजर्व्स, यानी अब टोटल इक्विटी दो सौ रुपये की हो गई। और उस पर अगर मैं कंपेयर करूं कि अब टोटल इक्विटी पिछले केस में सौ रुपये हो गई थी, इस केस में दो सौ ही है, तो दो सौ रुपये पे मैंने दो सौ रुपये कमाए। तो अब एक रुपये पे मैंने एक रुपये कमाया, ROE ऐसा दिख रहा है, हंड्रेड परसेंट दिख रहा है। पिछले केस में दिख रहा है कि मैंने एक रुपये पे दो रुपये कमाया, इस केस में दिख रहा है मैंने एक रुपये पे एक रुपये कमाया। यानी आपको ये देखना है कि कई कंपनियां ज़्यादा डिविडेंड दे दे के ROE को बढ़ा लेती हैं, क्योंकि उनको पता है कि ROE देख के इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं, तो अपने रिजर्व्स को बढ़ने ही मत दो, रिजर्व्स इतने छोटे रखो कि ROE अच्छा दिखता रहे। ये एक रीज़न है, ये पेसिमिस्टिक रीज़न है। एक रीज़न सच में ये भी है जो मैंने पहले डिस्कस किया था कि कंपनी को उस पैसे का कोई यूज़ नहीं है, उस रिजर्व्स का कोई यूज़ नहीं है, तो वो खुद रख के क्या करेगी, तो वो बांट देना चाहती है। ये लेजिटिमेट रीज़न है। लेकिन जो भी हो, आपको ये देखना है कि डिविडेंड यील्ड कहीं आठ दस परसेंट का डिविडेंड मिल रहा है इसलिए तो ROE बहुत ज़्यादा नहीं दिख रहा। जैसे एचयूएल के केस में ऐसा नहीं है, एक डेढ़ परसेंट बिल्कुल एवरेज डिविडेंड है जो लगभग हर प्रॉफिटेबल कंपनी देती है, और उसके बावजूद एचयूएल इतना अच्छा ROE लेके आ रही है, तो ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि हाई डिविडेंड के कारण कहीं हाई ROE दिख तो नहीं रहा, क्योंकि इक्विटी बेस ही छोटा हो गया। तो उम्मीद करता हूं कि ROE और ROCE ये दोनों आपको बिल्कुल क्लियर हो पाए होंगे, आप समझ पाए होंगे कि कब कौन से रेशो को ध्यान देना है और क्यों ये रेशोज इंपॉर्टेंट हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट रेशोज में से एक है, तो प्लीज़ इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए और उन्हें भी सीखने में मदद करिए कि ROE और ROCE क्या होता है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप टिकर के बारे में और कुछ सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि कैसे आप टिकर से बेस्ट स्टॉक्स पिक कर सकते हैं, तो टिकर की सोशल मीडिया आईडीज अब आपके स्क्रीन पर हैं, इसे फॉलो कर लीजिए और टिकर के सारे फीचर्स को फुल्ली यूज करिए अच्छे स्टॉक्स पिक करने में। तब तक मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is pranjal kamra signing off, bye bye.